मुख्य मंत्री पुष्कर सिंग्धामी ने प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीन के अंतर गत्चनित लाभार्तियों को आवास स्विक्रिती पत्र आसो पे मुख्य मंत्री ने प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामीन में प्रधेश के लाभार्तियों को आवास बन जाने के बाद सामान आदी के लिए पांच पांच हजार रुपए दिये जाएंगे उन्होंने कहा कि राज्य सरकार सबका साथ सबका विकार सबका विश्वास के धेवाकी के साथ सरकार नहीं बल्कि साज़िदार के तौर पर काम कर रही है आज मुखे मंतरी पुशकर सिंग धामी ने 127 एको बटालियन गड़ी केंट में अपर महानिदेशक प्रादेशिक सेना जनरल गुलाब सिंग रावाद द्वारा प्रदान की गई कोविट सहायता सामगरी का फ्लैग ऑफ किया प्रदेश के दूरस्त शेत्रों के लिए इस कोविट राहत सामगरी का प्रबंध 127 बटालियन प्रादेशिक सेना गड़वाल रायसाल ज्वारा वभिन गैर सरकारी संगटनों के मार्द्यम से किया गया कोविट राहत सामगरी के तैट ऑक्सिजन कंसंट्रेटर, ऑक्सिजन सिलेंडर, पॉल्स ऑक्सिमीटर, मास्क, सेनिटाइजर एवं खाद जिस सामगरी उपलब्ध कराई गई मुख्यमंत्री धामी ने 127 बटालियन प्रादेशिक सेना गड़वाल रायफल का अभार ग्रक्स करते हुए कहा हमारी सेना का अदम साहस वाख वीर्दा का इतियास रहा है, अपने सैनिकों की वज़ा से ही हम चैन की नीन सोते हैं और कोविट के समय में भी सेना ने अनेग प्रकार से सेवाएं प्रदानी वहीं सबसब पर J.O.C. सब एरिया मेजर जनरल संदीप खत्री मुख्यमंत्री के अपर प्रमुक सचिव अभिनव कुमार एवं सैन्ने अधिकारी उपस्थित रही कोरोना की दूसरी लहर के दोरान राश्थानी दहरादून के नीजे अस्पताल दोरा दी गई स्वास्थ सेवाओं के लिए अस्पताल के M.D. डॉक्टर विपुल कंडवाल वा उनके स्टाफ को देव भूमी माना सेवा ट्रस्ट की ओर से कॉंग्रेस के प्रदेश उपाध्यक्षे सूरिकांद धस्मना ने अस्पताल पहुंच कर सभी को सम्मानित किया इस मौके पर धस्मना ने कहा अस्पताल के द वहीं सूरिकांद धस्मना को डॉक्टर विपुल कंडवाल ने धन्यवाद दिया और कहा इस तरह के उपहार से सेवा शेत्र के काम करने वाले हमारे सभी साथियों का मनुबल आगे बढ़ेगा और निष्ठा के साथ काम करने की शक्ति मिलेगी आज आरोग्यधाम के डॉक्टर विपुल कंडवाल, उनकी पूरी टीम, सारी डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ, नर्सिंग स्टाफ, हाउसकीपिंग स्टाफ, नहांके सिक्रिटी गार्ड्स, उनको इस बात के लिए आज सम्मानित किया गया और धन्यवाद दिया गया जिस पकार से डॉक्टर विपुल कंडवाल के नेटोत में उनकी पूरी टीम ने, पूरे राज के तमाम लोग, जिस समय तलब रहे थे, आक्सिजन के लिए तलब रहे थे, आईसियू के लिए तलब रहे थे, सस्ता और बहतरीन इलाज, जो कोविट काल में किया, उसके मेरे नर्सिंग, मेरे कलीग, डॉक्टर लोग, नर्सिंग स्टाफ, खाना किलाने वाले हाउस कीपिंग, जितने सेक्यूरिटी गाड थे, सबको आज श्री सुलकान दस्माने जी की और से सम्मानित किया गया, और उनकी टीम की और से सम्मानित किया गया, मैं उनका अपने त पर चल रहे स्वास्त परिशन बूत का जायसा लिया साथ ही वहाँ पर मौजूद यात्रियों से बात की और बिना मास्क के खूम रहे पेसंजर रहा गारियों के चालकों को फटकार लगाते हुए परिवन विभाग के धिकारियों को चालान काटने के निर्देश दिये डिये कई बसों की फर्स्टेड केट चेक की किसी भी गारी में फ्रास्नी कुपचार की कोई समगरी नहीं नहीं निगिन जिसके लिए आईस्वीटी केचियंग को किट उपलब दुकरवाने के आदोश दिये साथी शौचाले में गंध की पाई जाने पर संबंधि संस्था को नीमिज साफ सफाई स्वेमिशिक करने के निर्देश देते हुए फटकार भी लगाई इसक नेसिसिटी है हर बस में होना चाहिए और एमर्जिंसी समय में अत्यन तावशक है फ्रस्टेट किट का रहना इसके अलाबा टॉयलेट्स की व्यश्ता का भी मैंने निर्देशन किया काफी खाम्या पाई और जो पीपीपी मोड में जिस कंपनी को दिया गया है राम की तो उनको मैंने इसके पासान किये हैं कि सफाई व्यश्ता चका चौन रखें और रेगुलर टॉयलेट्स की क्लीनिंग होनी चाहिए जिलाग्रा में विकास अभीकरन द्वारा आयजूत प्रधान मंत्री आवास योजना कारिक्रम के अंतरगत विधाक भरस इन चौधरीवा जिलाधिकारी मनुज गोयल ने योजना के तहत लाभार्तियों को प्रमान पत्र वित्रित किये साथी बधाई देते हुए यथशीक्र आवास निर्मान फारिप्रारम करने की अपील की विकास भवन सभागार में करिक्रम के अध्यक्षता करते हुए विधाक चौधरी ने उपस्तित पात्र लोगों को योजना की जानकारी देते हुँ बताया कि केंड सरकार द्वारा हर जन्पद में गरीब आसहाय वंचितवा पिछड़े वर्ग के लिए योजना संचालित की जा रही है उन्होंने आवाहन करते हो कहा कि जन्पद में अभी करीब पांच हजार लोग इस योजना के लिए प्रतिक्षा सूची में हैं इसलिए जिन लोगों को आवास के लिए प पात्र लोगों को पहले किष्ट का भुक्तान किया जा चुका है उन्होंने पस्तित लाभारतियों से जारी हुई धनराशिका स्धुप्योग करनी की अपील करते हुए अगले तीन महा के अंतरगत आवास तैयार करनी की आशा जटाई बताये कि इस योजना के अंतरगत लाभारतियों को कोटिल जोती वा उज्वला गैस कनेक्शन से भी लाभानवित किया जाएगा और फिलाल इस बुलेटिन में इतना ही ताज़ा तरीम खबरों के लिए आप देखते रहे हैं समय साक्ष नमस्कार